नमस्कार, डॉक्टर वेद प्रकाल सिंग, सीनियर साइंटिस मौसम केन भोपाल, जैसा पिछले 24 गंटों के दौरान संभावना जताई गई थी, बंगाल की थाडी का जो उत्री हिस्सा है, वहाँ पर प्रती चक्रवाती है, जो हवाएं हो काफी सक्री रही है, और साथ में प साथ में जो राजस्तान का दच्री हिस्सा है, वहां पर भी एक साइक्लोनिक सार्कूलेशन सक्री है, जिसकी वज़न से अरब सागर से दच्र पश्मी हवाएं आ रही है, वह नमी लेकर मत्वदेश या मत्य भारत की तरफ बढ़ रही है, जबकि जो बिंड आगा में 5-6 दिनों का जो हमने पूर्वान वान जारी किया है, वो आप मैप में देख सकते हैं यहां पर जो डेवन का है, माने 7 अपरेल का यहां पर लगभभग लगभभत देश के जो दच्षडी और मध्धी हिस्से हैं, भौपाल, सागर, जबलपूर, साइडोर, और इसी के चलते हैं, जो मौश्चर इनकरजन है कल से बढ़ेगा, यहां पर हमने देटू के लिए 8 अपरेल में जो जच्षडी जिले हैं, बेतुल, छिंदवारा, पांडोर्णा, सिउनी, मनला बारा, घाट और डिनोरी, यहां पर और जिनोरी यहां पर और जिनोरी जिले के बात के हम बात करें, तो चुकि लगातार 9 अपरेल, फिर उसके बाद 13-14 अपरेल, यहां पर दो पश्षडी भी चुम और सक्री होंगे, तो इसी के चलते हुए यह जो सिस्टम अभी करेंट में इसको सपोर्ट मिलेगा, और डे 3 अनवर्स ही है, जो सिस्टम के इंटेंस और इसे लगेवे दूसरे जिलों में जिसमें बोपाल और जवर्पुर संभागे में कुछ जिले सामिल है, यहां पे आरेंजलर्ट और प्रदेश के लगवंग लगवंग सभी हिस्सों में हलकी बुनाबानी की संभावना 22 गंटे के दोरान रहेगी, इसके बाद अगर हम करें तो भी दच्छड़ी जो हिस्सा है यहां पे वर्सा की गत्विदिया या लगातार बनी रहेगी, यह समाप्त नहीं होगी और जो 14 अप्रेल के आसपास जो लगातार दूसरा पश्य विच्छोब आएगा उसके चलते में वर्सा की गत्विदिया रुक रुक कर अगले उससे बचने के लिए जो भी आइमडी के तरफ से या फिर लोकल डिसास्टर मेरेजमेंट अथार्टी उनकी तरफ से जो भी चेतावनिया जारी की जाती हैं मोबाइल वाटसप ग्रूप के जरीए या फिर एसमेस के जरीए या फिर मोबाइल आप जो मेकदूत आप है या दामनी आप उसको ध्यान में रखते हुए जब कभी भी हेल स्टार्म या लाइटनिंग का लेट दिया जाता है तुरंत सुरच्छी तिस्थानों पर चले जाएं जो भी खुले वर्कर्स है एक्सपोस्ट एरिया में काम कर रहे है या फिर लेबर से या फिर फिर फार्मर से वो कभी भी पेड़ों के नीचे सड़ना लें अपने जो पालतू पसू है उनको भी पेड़ों के नीचे नहीं बांदना है साथ में जो कच्छी जोपडियां है जो मड हाउसे है या फिर दूसे जो कॉंक्रीट इस स्ट्चर या फिर पोल्स है जिसमें विद्दुत का संच जालन हो सकता है बिजली गिलने के दोरान उन से दूर हट जाए और सुरच्छी सिस्थानों पे रहें इसके अलावा अगर हम का एग्रिकल्चर के हिसाब से आडवाइस करें तो जो भी फॉर्मर्स है उनके लिए चुकि यह बहुत क्रिटिकल टाइम है हर्वेस्टिंग चल कर देना चाहिए जान्यवाद